C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ एक। इस पृष्ठ पर एक उद्यान का चित्र दिखाया गया है। इसमें पीछे पहाड़ है और पहाड़ के नीचे एक झील दिखाई गई है। झील के किनारे एक संगीतज्ञ कुर्सी पर बैठकर गिटार बजा रहा है। उसके ठीक सामने एक युवती एक पत्थर पर बैठी है और बड़े ध्यानमग्न होकर वो उस संगीत को सुन रही है। उनके ठीक दाहिनी ओर दो बच्चे एक झूले पर बैठे उसका मजा ले रहे हैं। बाईं तरफ़ एक लड़का बैठा है तथा दाईं तरफ़ एक लड़की बैठी है। झूला ऊपर नीचे जाता है। वो दोनों आनंदित नज़र आ रहे हैं। इन दोनों बच्चों के बाईं ओर एक वृक्ष दिखाया गया है, जिसके नीचे दो लड़कियाँ आँख मिचोली खेल रही हैं। एक लड़की पेड़ की ओर अपना मुँह किए, आँखें बंद किए खड़ी है, जबकि दूसरी लड़की वहाँ से छुपने के लिए भागती हुई नज़र आ रही है। इनके ठीक बाईं ओर एक लड़का झाड़ियों के पीछे इस खेल को खेलता हुआ छुपा नज़र आ रहा है। इस लड़के के ठीक आगे एक छोटी बच्ची पानी के एक छोटे से तालाब के सामने बैठी रोती हुई नज़र आ रही है। उसके ठीक सामने एक कटोरे में कुछ सामान रखा है और उसके दाईं ओर एक लड़का एक गेंद के पीछे भागता हुआ नज़र आ रहा है। उस लड़के की साइकिल पीछे छूट गई है। उस साइकिल के ठीक साथ में एक मूंछ वाला व्यक्ति एक व्हीलचेयर पर बैठा अखबार पढ़ रहा है। उसका एक पैर नहीं है। पृष्ठ दो, इकाई एक, परिवार, चित्र और बातचीत। इस पृष्ठ पर एक उद्यान का चित्र दिखाया गया है।
सबसे ऊपर बाईं ओर दो लड़कियाँ आपस में बैठी बात कर रही हैं। उनके पीछे दो टीले नज़र आ रहे हैं और उनके दाईं ओर कुछ पक्षी उड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। उनके ठीक सामने एक नदी है, जिसमें एक नाविक बैठा नाव को चला रहा है। उसमें एक बच्चा भी नौका विहार का आनंद ले रहा है। पानी में नीचे एक मछली नज़र आ रही है, जिसे देखकर बच्चा उसे पकड़ना चाहता है। नदी के दाईं ओर एक बच्ची अपने हाथ में दो गुब्बारे लिए खड़ी है। नदी के ठीक आगे तीन बच्चे रस्सा टापने का खेल खेल रहे हैं। उनमें से एक लड़का और एक लड़की रस्से को घुमा रहे हैं, जबकि बीच में एक लड़की रस्से को टापते हुए नज़र आ रही है। इनके ठीक साथ में एक बालक जिसने अपनी आँखों पे चश्मा लगाया हुआ है, वो लकड़ी के दो टुकड़ों का एक स्टैंड बनाकर उस पे चाय बनाने की केतली लटकाकर नीचे आग जलाकर केतली में चाय बना रहा है। उसके पास साथ ही चटाई पर चाय के दो कप रखे हैं और एक बास्केट में ब्रेड रखी है। उसके ठीक पीछे एक कुत्ता नज़र आ रहा है, जो आसमान की ओर विस्मृत भाव से देख रहा है। चाय बनाने वाले लड़के के दाईं ओर एक महिला बैठी हैं। उनके हाथ में एक सेब है। उनके ठीक सामने एक पतंग और पतंग को उड़ाने वाली डोर और चरखी है। उनका बेटा पेड़ के तने से रस्सी बांधकर उससे लटकने की कोशिश कर रहा है। उनके बेटे ने अपने सिर पर पटका बांधा हुआ है, जिससे समझ में आता है कि ये बच्चा सिख धर्म को मानने वाला है। पेड़ के ऊपर एक पक्षी अपने घोंसले में बैठा हुआ नज़र आ रहा है। इस चित्र में सबसे आगे चटाई बिछाकर एक माँ अपनी बेटी को खाना देते हुए नज़र आ रही है। उसके हाथ में एक बर्तन है, दूसरे हाथ में एक बर्तन है जो वो अपनी बेटी को देते हुए नज़र आ रही है।
उनके ठीक सामने दो बोल रखे हैं जिनको ढककर रखा गया है और उनमें से चम्मच बाहर निकलते हुए नज़र आ रहे हैं। साथ ही खाने का सामान ले जाने वाली एक टोकरी भी रखी हुई है। माँ जिस बर्तन में खाना बच्ची को दे रही है और बच्ची उस बर्तन को ले रही है, उसे देख के ये समझ में आता है कि खाने वाली चीज़ गोल है, शायद वड़ा। शिक्षण संकेत।
छोटे समूह में बैठकर चित्र को देखिए और आप जो देख रहे हैं, अपने मित्रों के साथ साझा कीजिए। ये सारे लोग यहाँ क्यों आए होंगे? यह जगह उन्होंने क्यों चुनी होगी? आप कहाँ जाना पसंद करेंगे? किनके साथ जाना चाहते हैं? चित्र में एक बच्ची क्यों रो रही है? क्या कोई उसकी मदद कर रहा है? कुल कितने परिवार इस जगह पर आए हैं? यह सप्ताह का कौन सा दिन हो सकता है? शाम होते-होते इन सभी लोगों की गतिविधियों में क्या-क्या बदलाव आपको दिखाई देंगे? शिक्षक इन सभी प्रश्नों का उपयोग कर बच्चों के साथ विस्तृत चर्चा करें। बच्चों को अपनी भाषा में मन की बात कहने के लिए प्रोत्साहित कीजिए एवं उपयुक्त अवसर प्रदान कीजिए।
पृष्ठ दो, अध्याय एक। सुने कहानी। कहानी का शीर्षक है, नीमा की दादी। नीमा दोपहर में दो बजे स्कूल से लौटती है। इस समय घर पर सिर्फ़ दादी होती हैं। वे कहीं नहीं आती जाती हैं। कभी बैठे-बैठे सब्ज़ी काट रही होती हैं। उनके घुटनों में दर्द रहता है। इसलिए कभी वे अपने घुटनों में तेल मल रही होती हैं। उन्हें नीमा का बहुत इंतज़ार होता है। इस पृष्ठ पर तीन चित्र दिखाए गए हैं। पहला चित्र सबसे ऊपर दाईं तरफ़ है, जिसमें नीमा दरवाज़ा खोलकर घर के अंदर आते हुए दिखाई गई है।
दूसरा चित्र पृष्ठ के बीच में है, बाईं तरफ़। इस चित्र में दादी दरी पर बैठकर सब्ज़ी काटते हुए नज़र आ रही हैं। तीसरा चित्र पृष्ठ के बाईं ओर सबसे नीचे है, जिसमें दादी अपने घुटनों पर तेल मलते हुए नज़र आ रही हैं। पृष्ठ तीन। नीमा रोज खाना खाते खाते स्कूल की बातें सुनाती है। दादी भी उससे खूब बातें करती हैं। शाम को नीमा खेलने जाती है। एक दिन नीमा खेलने के लिए जाने लगी तो दादी बोली,
नीमा, थोड़ी देर बैठ जा। क्यों?
नीमा पलटकर बोली,
मेरा समय नहीं कटता।
दादी बोली, नीमा रुकी, फिर दौड़कर दादी की चप्पलें ले आई और बोली,
दादी, आप भी मेरे साथ खेलने चलिए। खेलने में समय बहुत जल्दी कटता है। मैं पाँच बजे खेलने जाती हूँ, पर दस मिनट में ही छह बज जाते हैं।
दादी ज़ोर से हँसी। फिर वे दोनों खेल के मैदान की ओर चल पड़े। इस पृष्ठ पर तीन चित्र दिखाए गए हैं। पहला चित्र सबसे ऊपर दाईं तरफ़ है, जिसमें दादी नीमा को घर में रुकने के लिए कहते हुए नज़र आती हैं। दूसरा चित्र पृष्ठ के बाईं ओर बीच में है, जिसमें नीमा दादी से घर में रुकने की वजह पूछते हुए नज़र आती है, साथ ही वो उनकी चप्पल उन्हें पहनाते हुए नज़र आती है। तीसरा चित्र पृष्ठ के सबसे नीचे है, जिसमें नीमा और दादी दोनों खेल के मैदान की ओर जाते हुए नज़र आती हैं। लेखक शशि सबलोक। पृष्ठ चार।
बातचीत के लिए। एक, नीमा की दादी घर पर ही क्यों रहती हैं? दो, मैदान में जाकर दादी ने क्या किया होगा? तीन, नीमा कहती है, मैं पाँच बजे खेलने जाती हूँ, पर दस मिनट में ही छह बज जाते हैं। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है?
चार, आप स्कूल से घर जाकर अपना समय कैसे बिताते हैं? इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। एक, इस कहानी में कौन-कौन है? इस कहानी में रिक्त स्थान और रिक्त स्थान हैं। दो, नीमा स्कूल की बातें अपनी दादी को बताती है। आप स्कूल की बातें किसे बताते हैं? मैं अपनी स्कूल की बातें रिक्त स्थान को बताती हूँ या बताता हूँ। तीन, इस कहानी में नीमा और दादी हैं। न और द से शुरू होने वाले कुछ शब्दों की सूची बनाइए। बाईं ओर न वाले शब्द शीर्षक के नीचे रिक्त स्थान दिए गए हैं, जहां पर आपने न से शुरू होने वाले शब्द लिखने हैं और दाईं ओर द वाले शब्द शीर्षक के नीचे भी रिक्त स्थान है, जहां आपने द से शुरू होने वाले शब्द लिखने हैं।
शिक्षण संकेत।
बच्चे दी, दे, दो, नी, ने आदि से शुरू होने वाले अपनी भाषा के शब्द भी बता सकते हैं। उन्हें स्वीकार कीजिए और बोर्ड पर लिखिए।
पृष्ठ पाँच।
शब्दों का खेल। एक, यहाँ कुछ वर्ण और कुछ मात्राएं दी गई हैं। इन्हें जोड़कर अपने शब्द बनाइए और अपनी कॉपी में लिखिए। इस चित्र में कई वस्तुएं दिखाई गई हैं, जैसे ताला, पत्ता, चरखा, चाबी, नृत्यांगना, बस, झोपड़ी और इमारत। अब चित्र पहेली में दिए गए अक्षरों को जोड़कर सार्थक शब्द समूह बनाएं। अक्षर हैं ल, ज, ब, प, आ की मात्रा और आ, र, म, स, घ, छोटी ई की मात्रा ई, त, ख, च, न, बड़ी ई की मात्रा और ई। दो, कुछ अक्षर छूट गए हैं, उन्हें लिखिए। बच्चों, यहाँ पर रेलगाड़ी के डिब्बों से आपको बच्चों, यहाँ पर दी गई रेलगाड़ी के डिब्बों में रिक्त स्थान हैं। आपको उन रिक्त स्थानों में छूटे हुए अक्षर भरने हैं। रेलगाड़ी के पहले डिब्बे में अ लिखा है, फिर दूसरा, तीसरा और चौथा डिब्बा खाली है, जिसमें आपको छूटे हुए अक्षर भरने हैं। उसके बाद पांचवें डिब्बे में उ लिखा है। उसके बाद पांचवें डिब्बे में उ लिखा है। फिर छठा और सातवां डिब्बा खाली है। आठवें डिब्बे में ए लिखा है, जिसके बाद नौवें, दसवें और ग्यारहवें डिब्बे में आपको छूटे हुए अक्षरों को भरना है। शब्दों का खेल। एक, यह कार्य बच्चों को छोटे समूह में मिलकर करने को कहिए। इसी तरह से सभी वर्णों और मात्राओं की पहेलियाँ बच्चों को नियमित रूप से करने के लिए दीजिए।
पृष्ठ संख्या पाँच, तीन। कहानी में इंतज़ार शब्द आया है। अक्षर के ऊपर लगने वाली बिंदी को अनुस्वार कहते हैं। इंतज़ार में जैसे ही ई के ऊपर बिंदी लगाई गई, इंतज़ार हो गया। आइए ऐसे ही कुछ अन्य शब्दों को देखते हैं। इस पृष्ठ पर एक तालिका दी गई है, जिसमें तीन कॉलम बनाए गए हैं। पहले कॉलम के ऊपर शीर्षक है अक्षर समूह। दूसरे कॉलम का शीर्षक है अनुस्वार लगाने पर बना शब्द। और तीसरे कॉलम में शीर्षक है चित्र। पहला अक्षर लिखा है शख। अनुस्वार लगाने पर शब्द बना शंख। उसके ठीक सामने चित्र वाले कॉलम में शंख दिखाया गया है। पतग। पतग के ठीक सामने अनुस्वार लगाने पर शब्द बना पतंग। और उसके ठीक सामने पतंग का चित्र तीसरे कॉलम में दिखाया गया है। इसी तरह अक्षर समूह में ऊपर से नीचे के क्रम में आते हुए तीसरा शब्द है बदर। इसके ठीक सामने अनुस्वार लगाने पर कौन सा शब्द बनेगा? रिक्त स्थान को भरें।
इस रिक्त स्थान को भरने के लिए, आपकी सहायता के लिए इसके ठीक सामने एक चित्र दिखाया गया है। आप यदि इस चित्र को देखकर समझ गए हैं तो रिक्त स्थान को भरें। इसी तरह अक्षर समूह में चौथा शब्द है मदिर। इसके ठीक सामने अनुस्वार लगाने पर कौन सा शब्द बनेगा, रिक्त स्थान में लिखें। और उस शब्द से जो चित्र बनेगा, वो चित्र चित्र वाले कॉलम में दिखाया गया है। इसी तरह अक्षर समूह में सबसे नीचे पाँचवें नंबर पर शब्द लिखा गया है अगूर। इसके ठीक सामने रिक्त स्थान दिया गया है। इस शब्द के ऊपर कहाँ अनुस्वार लगेगा और कौन सा शब्द बनेगा, ये लिखें। आपकी सहायता के लिए इसके ठीक सामने चित्र दिखाया गया है। उस चित्र को पहचान कर भी आप रिक्त स्थान को भर सकते हैं।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.